नमस्कार दोस्तों, Russia एंड Ukraine war से नई अपडेट सामने निकल कर आ रही है। जैसे कि सभी दोस्तों को पता ही है कि जल्दी में ही Ukraine के राष्ट्रपति ने जो कि पीएम नरेंद्र मोदी जी से बात की है और दोनों देशों के लिए जो कि ज़्यादा से ज़्यादा खतरा तो हो ही चुका है और नुकसान भी काफ़ी हो चुका है, क्योंकि इतने सारे पब्लिक तबाह हो चुकी है। Ukraine एंड Russia से भारतीय लोगों का भी लौटना लगभग सभी का कंफर्म हो चुका है, जो कि काफ़ी लोग पहले ही भारत आ चुके हैं। लेकिन दोस्तों, हाल ही में ही इस वार के दौरान देखा गया है कि दोनों देशों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समझाते नजर आए थे, क्योंकि इस वार से किसी को कोई कुछ चीज़ हासिल होने वाली नहीं है। इस सभी के बीच में अब देखना दिलचस्प हो जाएगा कि आखिर इस वार को रुकवाने के लिए कितने लोगों ने जो कि समझौता किया है, क्योंकि आपको पता है नो नो वार नो वार। जी हाँ, स्टॉप वार में इस बार देखना दिलचस्प हो गया कि आखिरकार पीएम नरेंद्र मोदी जी की एक भारत की तरफ से विशेष कोशिश कोशिश की गई थी जिससे कि दोनों देश एक दूसरे से लड़े नहीं, लेकिन ये वार जल्दी ही थमने का नाम नहीं लिया और फाइनली दोनों देशों के बीच में काफ़ी बड़ा नुकसान भी देखने को मिला है। Russia एंड Ukraine की अगर बात की जाए तो दोनों देशों का वार एक दूसरे के अपोजिट नज़र आ रहा है, जो कि दोनों देश एक दूसरे के बहुत ही ज़्यादा, जो कि आपने देख ही लिया होगा कि तनातनी का माहौल देखने को मिला है। सभी देश इन दोनों को समझाते हुए भी नजर आए थे। दोस्तों, देखना होगा कि इस बार जो कि इन इस बीच में तबाही तो काफ़ी मचाई गई है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दोनों देशों से एक बार फिर से अनुरोध किया है कि इस लड़ाई में किसी का भी भला होने वाला नहीं है। जितने भारतीय थे उनमें से काफ़ी भारतीय जो कि अपने वतन लौट चुके हैं और जिस तरीक़ा से इन दो देशों की एक दूसरे के साथ में वार चल रही है, इस वार को रोकने के लिए अब एक बार फिर से दोनों देश एक दूसरे के सामने भी आए हैं और इस समय दोनों देशों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात मानी है और जल्दी ही ये युद्ध रुक रहा है। जी हाँ दोस्तों, जिस तरीक़ा से एक दूसरे पर अटैक करते हुए नजर आए हैं दोनों देशों के नेता, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बात वाकई में इन दोनों देशों ने फिर से मानी है और देखना होगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड कमेंट करके आप लोग मेरे को ज़रूर बताइए। Thank you so much guys.